अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, और आ, मेरा नाम है आमिर और हम अपनी वीडियो सिक्स के साथ वी सी पी का कोर्स कर रहे हैं। Let's go ahead and understand the topics. इसको अंडरस्टैंड करते हैं टॉपिक्स को और लैब्स करते हैं इसकी, राइट। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, पहले तो ये कि if you need software for this course, आपको सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है फ्री में ये इस कोर्स का, और साथ साथ मेरे ये लैब करनी है तो मुझे ईमेल कर दें admin at Amir's online I T school dot com पर। आ, तो मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा सॉफ्टवेयर डाउनलोड लिंक के साथ। मेरे अपनी गूगल ड्राइव जो है उसका लिंक मैं दे दूंगा, आप सारे सॉफ्टवेयर डाउनलोड करें घर पे और अपने लैपटॉप, डेस्कटॉप या सर्वर पे ये सारे लैब्स रिपीट करें मेरे साथ, राइट। आप रिपीट करेंगे तो आपकी स्किल्स में इजाफा होगा। तो मुझे ईमेल करें ताकि मैं आपको ये सॉफ्टवेयर का डाउनलोड लिंक आपका ईमेल पे भेजूँ। और अगर आपने ऑफिशियली ये सर्टिफिकेशन करनी है तो आपको ये कोर्स एक recognised VMware I T academy से करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप recognised VMware I T academy से ये कोर्स नहीं करेंगे तो अगर आप सर्टिफिकेशन करते हैं तो वो सर्टिफिकेशन VMware मानेगा नहीं, ऑफिशियली नहीं मानेगा। तो आपको अगर ये कोर्स ऑनलाइन करना है तो net plus college dot com वालों से कांटेक्ट करें, और या तो इन क्लास करें, वो सबसे बेहतर तो ये कि इन क्लास करें, वरना ये कि आप इस कोर्स को ऑनलाइन भी कनेक्ट हो सकते हैं, वहीं मैं टीच कर रहा हूँ तो। लेकिन उसके बाद आपको वाउचर्स मिलेंगे सेवेंटी परसेंट डिस्काउंट के साथ। दो एग्ज़ाम्स आपने देने हैं, और जब आप उन वाउचर्स के ज़रिए एग्ज़ाम देंगे तो फिर आपकी सर्टिफिकेशन को VMware officially recognise करेगा, राइट। तो कॉलेज से कांटेक्ट करें या मुझसे कांटेक्ट कर लें और मैं आपको रेफ़र कर देता हूँ कॉलेज की तरफ कि आपने ऑफिशियल VMware course करना है ताकि सर्टिफिकेशन आपके ऑफिशियल हो जाए, VMware की वेबसाइट पे आपकी सर्टिफिकेशन आ जाए। तो इसके बगैर आप सर्टिफिकेशन ऑफिशियली नहीं दे सकते। और अगर आप चाहते हैं कि आ, मैं आपको ऑनलाइन कोर्सेज पढ़ाऊँ वन टू वन और या फिर आ, एक क्लास बन जाती है, तो मैं ये फॉलोइंग कोर्सेज सारे पढ़ा रहा हूँ online: M C S A twenty sixteen, Office three sixty five, A W S, Azure, Exchange twenty thirteen twenty sixteen, VMware V C P six point five, Citrix seven point six. तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं और पूछ सकते हैं इन कोर्सेज़ के बारे में कि कौन सी टाइमिंग पे आ, ये कोर्सेज़ मैं पढ़ा रहा हूँ। अगर ज़्यादा स्टूडेंट्स हो जाते हैं तो हम अपनी टाइमिंग को फ्लेक्सिबल भी कर सकते हैं। आ, तो इन सब क्वेश्चंस के लिए मुझे ईमेल कीजिए।
अगर आपके पास ऑनलाइन क्लास पढ़ने का टाइम नहीं है तो आप मेरे recorded courses nineteen courses purchase कर सकते हैं सारे, और फिर अपनी स्पीड पर इन कोर्सेज़ को फॉलो अप कर सकते हैं। तो अगर आपको वो नाइनटीन कोर्सेज़ ख़रीदने हैं और लिस्ट चाहिए उनकी, तो आप मुझे ईमेल करें, मैं आपको पूरी लिस्ट भेज देता हूँ और फिर बहुत ही कम प्राइस पर आपको ये कोर्सेज़ की एक्सेस दे सकता हूँ। वो सारे कोर्सेज़ यूट्यूब पर अपलोडेड हैं और वहाँ मैं आपकी जीमेल को ऐड कर दूँगा Private Videos में, तो आप सारे कोर्सेज़ को देख सकेंगे और उसको फॉलो करके अपनी, जब आपके पास टाइम हो तो आप उनको फॉलो करें और सारी लैब्स करें। तो ये सब के बाद चलते हैं अपनी लैब की तरफ आ, और अब हम कॉन्फ़िगर करेंगे एक web client and vSphere client for VMware। तो हम समझेंगे कि वेब क्लाइंट जो है, जो ब्राउज़र के ज़रिए आप एक्सेस करते हैं अपने इंटरनेट एक्सप्लोरर ब्राउज़र और गूगल क्रोम ब्राउज़र के ज़रिए एक्सेस करते हैं अपने E S X I hypervisor को, आ, और वो कैसे करना है। इसके अलावा vSphere client क्या है, आ, वो एक सॉफ्टवेयर है जो आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आ, चलते हैं आगे। आ, हमारी लैब यही है, हमारे पास सर्वर वन है, सर्वर टू है और हाइपरवाइज़र वन है, हाइपरवाइज़र टू है, E S X I zero one zero two के नाम से। तो हम सर्वर टू पे चलते हैं और यहाँ से E S X I zero one को ब्राउज़र पे एक्सेस करते हैं और फिर देखते हैं कि कौन से क्लाइंट्स और कौन से क्लाइंट से हम एक्सेस कर सकते हैं। ये मेरा अलार्म बज गया है अगली क्लास का। अच्छा, तो आगे चलते हैं। Let's check out VMware vSphere web client and vSphere client, C sharp और थिन क्लाइंट भी कहते हैं उसे। तो ये दोनों क्लाइंट्स चेक करते हैं क्विकली। uh, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम सर्वर टू से लॉगिन करेंगे। अगर आपने सर्वर टू बना लिया है प्रॉपरली uh, जिस तरह हमने पिछली लैब्स में किया है, तो आप इंटरनेट एक्सप्लोरर ओपन कर लें uh, और वहाँ से E S X I hypervisor को एक्सेस करते हैं बाय नेम। I P के ज़रिए भी एक्सेस कर सकते हैं और बाय नेम भी एक्सेस कर सकते हैं, राइट। तो uh, और उसके बाद let's copy paste Google Chrome and then connect to E S X I zero one from it as well. तो गूगल क्रोम है जो हम ब्राउज़र यूज़ करेंगे वेब क्लाइंट के तौर पे, ताकि इसके ज़रिए हम we centre application से कनेक्ट हों और E S X I hypervisor से कनेक्ट हों। तो लेटर हम गूगल क्रोम ही परमानेंटली यूज़ करेंगे, अब थ्रू आउट the course हम यही यूज़ करेंगे। और फिर इंस्टॉल करते हैं vSphere client software on server two. फिर हम देखेंगे कि सॉफ्टवेयर को कैसे इंस्टॉल करते हैं सर्वर टू पर। तो चलते हैं आगे अपनी लैब की तरफ। तो उसके लिए अब हम VMware workstation पे जाएंगे और मैं इस वक्त हूँ अपने सर्वर टू पे और सर्वर टू से मैं लॉगिन हो जाता हूँ।
वी एम एडमिन के ज़रिए जो हमने पहले बनाया था। और सर्वर टू से लॉगिन हो रहा हूँ। हम मेरा E six I zero one इस वक्त ऑन है क्योंकि इससे हमने रिमोटली कनेक्ट करना है, ठीक है। तो सर्वर ज़ीरो टू जो है इस पर आप अगर कनेक्ट हो गए हैं तो इंटरनेट एक्सप्लोरर को ओपन कर लेते हैं। तो ये है इंटरनेट एक्सप्लोरर, और फिर रिकॉर्ड भी हो रहा है कि नहीं? हाँ जी, रिकॉर्ड हो रहा है। ओके, तो यहाँ इस पर कनेक्ट करते हैं। चूँकि मैंने E six I zero one से कनेक्ट होना है और इसका ए रिकॉर्ड हम सर्वर वन पे पहले ही बना चुके हैं, राइट। अगर मैं डी एन एस में जाऊँ इधर तो आप यहाँ पहले से इसका ए रिकॉर्ड बना चुके हैं। E six I zero one है और टू हंड्रेड डॉट थ्री इसका I P है, और अगर डबल क्लिक करें तो इसका फुली क्वालिफाइड डोमेन नेम ये है E six I zero one dot Windows domain dot local. तो एग्जैक्टली हम सिर्फ E six I zero one भी लिख सकते हैं या पूरा ये भी लिख सकते हैं ब्राउज़र पे, ताकि हम कनेक्ट हो जाएं remotely E six I one से। तो मैं सर्वर टू पे जाके ब्राउज़र खोला मैंने और यहाँ से मैंने रिमोटली कनेक्ट होना है hypervisor E six I zero one पर, राइट। तो ई सिक्स आई ज़ीरो टू पे चलते हैं। मैंने ब्राउज़र खोला तो ये मैसेज आ गया, तो ठीक है, यूज़ रिकमेंडेड सेटिंग करके ओके कर दें। और फिर आगे चलते हैं ब्राउज़र की तरफ। यहाँ हम लिख देते हैं H T T P colon slash slash E S X I zero one और एंटर करते हैं। देखते हैं कि ये कनेक्ट होता है बाय नेम के नहीं। अगर बाय नेम सपोज कनेक्ट नहीं हो रहा तो आप चेक करें कि ए रिकॉर्ड सही है और वो जो डी एन एस एंट्री आपने की है वो इधर तक पहुंच रही है, नेम रेजोल्यूशन पहुंच रही है इधर तक के नहीं। अब पहली बार जब आप कनेक्ट करते हैं तो ये थोड़ा देर लगाता है। ये ज़ाहिर नेम रेजोल्यूशन कर रहा है कि भाई ये इस नाम से कोई I P D N S में रजिस्टर्ड है कि नहीं है, तो फिर कनेक्ट हो जाता है। और ये है वो पेज। सिक्योरिटी सर्टिफिकेट आपके पास आ रहा है। हमने आ, कोई पब्लिक सर्टिफिकेट नहीं ख़रीदा, सेल्फ साइन सर्टिफिकेट भी नहीं अटैच किया, तो फिलहाल सेल्फ साइन सर्टिफिकेट तो होता है इसके पास, हाइपरवाइज़र के पास, लेकिन वो एक्सेप्टेबल नहीं है। तो फिलहाल हम बगैर सर्टिफिकेट, सिक्योरिटी सर्टिफिकेट के ही हाइपरवाइज़र से कनेक्ट होते हैं रिमोटली। तो कंटिन्यू टू this website कर लेते हैं हम क्लिक, और इसके बाद वो उसका इंट्रोडक्शन पेज आएगा। तो इंट्रोडक्शन पेज पर एक लिंक है जिससे हम कनेक्ट हो सकते हैं। I hope कि आज ही कनेक्ट हो जाए। तो ये अब आगे आपको पेज दिखा रहा है। तो इसमें download vSphere client for Windows है, तो vSphere client for Windows आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ये आपको लेके जाएगा VMware dot com website पे, या वहाँ आपने एक free account बनाना है।
तो उसके बाद फिर आप फ्री सॉफ्टवेयर सारा यूज़ कर सकते हैं, यानी ट्रायल वर्जन सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकते हैं आप। Open the VMware host, यहाँ से हम क्लिक करेंगे तो फिर हम कनेक्ट हो सकते हैं हाइपरवाइजर से। Download VMware vCenter, पूरी we centre latest application जो है सिक्स पॉइंट सेवन है वो आप डाउनलोड करना चाहते हैं, और अगर आपका ये मशीन जो है इंटरनेट से कनेक्टेड है तो आप इसको क्लिक करेंगे तो वो VMware dot com website पर आपको ले जाएगा और वहाँ आप ट्रायल वर्जन we centre का डाउनलोड कर सकते हैं लेटेस्ट वाला। आ, हम अभी सिक्स पॉइंट ज़ीरो पर हैं, तो इसका सॉफ्टवेयर अगर आपको चाहिए तो आप मुझे ईमेल कर दें, जैसा कि मैंने पहले बताया आपको कौन से ईमेल पे आपने करना है। और download VMware vCenter ये हमने देख लिया। फिर we sphere documentation बहुत इंपॉर्टेंट है, तो डॉक्यूमेंटेशन को एक्सेस करना है तो ये आपको ले जाएगा उस पर डॉक्यूमेंटेशन पे। बाकी जो है कमांड लाइंस अगर आप उसके ज़रिए कनेक्ट होना चाह रहे हैं तो फिर ये अप्लायंस आप डाउनलोड कर सकते हैं और उसके ज़रिए आप लिनक्स और विंडोज़ इंस्टॉलर एक्सी फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो जब आप जाते हैं इस पर यह भी आपको VMware dot com पर लेके जाएगा। और वी सी एल आई जो है VMware command line interface C L I पे आपको ले जाएगा। और वेब बेस्ड डाटा स्टोर बाकी जो है ऑफ कोर्स इसको हम डिस्कस करेंगे कि डाटा स्टोर जो है आपके फिजिकल डिस्क पर V M F S file system से फॉर्मेट करता है उसे। तो V M F S file system क्या है? VMware file system. तो अगर डाटा स्टोर फिजिकल डिस्क पे इंस्टॉल हुआ हुआ है तो फिर VMware virtual machine आप आ, उस डिस्क पे डाल सकते हैं। अगर डाटा स्टोर आपने V M F S based data store नहीं डाला तो आप वर्चुअल मशीन उस डिस्क को यूज़ नहीं कर सकती, राइट। तो बाकी ये डेवलपमेंट टूल्स हैं इधर। तो हम चलते हैं इधर, लॉग इन होते हैं अपने E six I zero one remotely उससे। तो open the VMware host client पे क्लिक करते हैं और ये अब लॉग इन स्क्रीन पे आ गया इसकी। तो इस पर हमने उसका यूज़र नेम पासवर्ड देना है। तो आपको याद होगा कि हमने जब ई सिक्स आई इंस्टॉल किया था तो उसका यूज़र नेम था रूट और उसका पासवर्ड, क्लास पासवर्ड हमने दिया था small A B C capital A B C shift one two three. और चलते हैं लॉग इन की तरफ। तो यहाँ C I E P customer experience improvement program को मैं अनचेक कर रहा हूँ। अगर चेक कर भी दें तो फिर ये आपका जो डाटा है सिक्योरली VMware को भेजता रहता है, जिससे VMware इस प्रोडक्ट को इम्प्रूव करता है। तो हम ई सिक्स आई से रिमोटली कनेक्ट हो गए हैं, जिसमें वर्चुअल मशीन्स का सेक्शन है, स्टोरेज का सेक्शन है, नेटवर्किंग का सेक्शन है, इसके अलावा मैनेज का सेक्शन भी है ऊपर, और फिर मॉनिटर का सेक्शन है। इस पर भी हम डिटेल से बात करेंगे, लेकिन फ़िलहाल इस वीडियो में हम देख रहे हैं कि किस तरह हम कनेक्ट हो सकते हैं। तो ये इंटरनेट एक्सप्लोरर के ज़रिए हम कनेक्ट हो गए इससे, राइट। तो दूसरा तरीका है कि अगर मैं गूगल क्रोम से कनेक्ट हो जाऊं तो चलते हैं गूगल क्रोम की तरफ और उसको मैं कॉपी करने की कोशिश करता हूँ।
हम्म तो मैं करता हूँ वीडियो को पॉज और देखता हूँ वो सॉफ्टवेयर किधर रह गया। रिज्यूम। तो ये है Google Chrome, Google Chrome standalone enterprise dot M S I. ये सॉफ्टवेयर आपको चाहिए। अगेन एंड अगेन मैं कह रहा हूँ, मुझे ईमेल करें, मैं सारा सॉफ्टवेयर आपको दे दूँगा, भेज दूँगा आपकी ईमेल पे, राइट। तो मैं इस गूगल सॉफ्टवेयर गूगल क्रोम को मैं सर्वर टू पे जाके उसके येलो फोल्डर फाइल एक्सप्लोरर पे जाता हूँ, डाउनलोड्स पे जाता हूँ और वहाँ पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। वीएमवेयर टूल्स इंस्टॉल्ड है इसमें वीएमवेयर वर्कस्टेशन में, तो ये कॉपी पेस्ट आप over the you know just drag and drop कर सकते हैं। तो इसको मैं डबल क्लिक करता हूँ ताकि फिर हम गूगल क्रोम से कनेक्ट हो जाएँ। उधर भी हमने बस वो ई सिक्स आई का जो है यू आर एल देना है कि H T T P colon slash slash E six I zero one और उसने कनेक्ट हो जाना है। तो गूगल क्रोम इंस्टॉल हो रहा है इधर। इसके अलावा जो एक सॉफ्टवेयर है वीस्फीयर क्लाइंट, वो उससे भी हम कनेक्ट हो सकते हैं। वीस्फीयर क्लाइंट बाकायदा सॉफ्टवेयर है, तो उसको भी मैं कॉपी कर लेता हूँ उधर ताकि वीस्फीयर क्लाइंट से हम कनेक्ट हो जाएं। तो वीस्फीयर क्लाइंट जो है ये अवेलेबल है आपके पास, यानी वो जो आपकी सी डी है, I S O file है विंडोज़ बेस्ड भी सेंटर की, उसमें भी अवेलेबल है और सेपरेटली भी अवेलेबल है। तो मैं सेपरेटली इसे कॉपी कर रहा हूँ इधर six point zero three five six वो टू सेवन है, थ्री फाइव सिक्स कर लेता हूँ कॉपी, और ये भी इधर पेस्ट कर देते हैं ताकि फिर हम इसको भी इंस्टॉलेशन शुरू कर दें बाद में। तो गूगल क्रोम साहब जी जो हैं वो अभी तक सोच रहे हैं कि कॉपी करना है कि नहीं। तो मैंने इसे डबल क्लिक किया है गूगल क्रोम को, तो शायद उसका पॉपअप आ गया है इधर, और ये पूछ रहा है कि गूगल क्रोम इंस्टॉल कर दूं, यस कर दे भाई। और गूगल क्रोम इंस्टॉल हो रहा है, थोड़ी देर में आपके पास वो आपके डेस्कटॉप एरिया पे इसका आइकन आ जाएगा। तो फिर गूगल क्रोम जो कि एक और ब्राउज़र है उससे भी हम ई सिक्स आई से रिमोटली कनेक्ट हो जाते हैं। तो यही लिंक हमने यूज़ करना है जो हम पहले से यूज़ कर रहे हैं इधर। तो इस तरह आप दो ब्राउज़र्स या फायरफॉक्स से भी आप इसी तरह कनेक्ट हो सकते हैं। लेकिन गूगल क्रोम में बेनिफिट ये है कि वो प्लगइन्स को आराम से ऐड कर लेता है और बहुत ज़्यादा आपको मसले क्रिएट नहीं करता। आई इंटरनेट एक्सप्लोरर में सिक्योरिटी ज़्यादा है तो वो फिर थोड़े प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है कनेक्ट होने में। तो अब Google Chrome I think install हो गया है, तो मैं मिनिमाइज़ करता हूँ इस पर और मिनिमाइज़ करके ये है गूगल क्रोम, डबल क्लिक किया इसको और वही लिंक दोबारा इस पर कॉपी कर देते हैं। तो ये दूसरा क्लाइंट सॉफ्टवेयर होगा। तो अब नेक्स्ट किया तो ये पूछ रहा है कि वही डिफ़ॉल्ट करना है गूगल क्रोम को, डेफिनेटली डिफ़ॉल्ट करना है, जान छोड़ दो इंटरनेट एक्सप्लोरर हमारी। ओके, तो इधर जाके हम H T T P colon slash slash करते हैं E S X I zero one, enter.
तो ये भी फिर इधर से सोच रहा है कि भाई मैं कनेक्ट हो जाऊँ कि ना कनेक्ट हूँ, नेम रेजोल्यूशन हो रही है, आ, किसका रिकॉर्ड डी एन एस में है कि नहीं। और ये भी आ गया, सही कह रहा है, your connection is not private. तो एडवांस को क्लिक करना है इधर और फिर proceed to A six I zero one, unsafe कह रहा है, लेकिन let's go ahead क्योंकि हमने सर्टिफिकेट इसका सिक्योरिटी सर्टिफिकेट नहीं दिया गो डैडी डॉट कॉम से या वेरीसाइन डॉट कॉम साइट से। और फिर open the VMware host client, इसको क्लिक करते हैं। वही बात जो हमने आई ई पे की, uh, और इधर से हम अब कनेक्ट हो रहे हैं रूट और क्लास पासवर्ड से। uh, तो इसी तरह ये गूगल क्रोम से भी हम कनेक्ट हो गए, राइट। तो हमने गूगल क्रोम ही को अब से यूज़ करना है परमानेंटली। तो आपको ये सॉफ्टवेयर चाहिए मुझे ईमेल कर दें। अच्छा, तीसरी बात, अब वो सॉफ्ट जो वीस्फीयर क्लाइंट है उससे कैसे कनेक्ट होते हैं वो भी चेक कर लेते हैं। तो इधर चलते हैं और वीस्फीयर क्लाइंट को मैं डबल क्लिक करके इंस्टॉल करता हूँ। ये मांगेगा डॉट नेट फ्रेमवर्क और वो हमें शराफत से ऐड करनी पड़ेगी, dot net framework, pain in the neck. चले अब वो एक्सट्रैक्ट हो रहा है। तो ये जो है वीस्फीयर क्लाइंट, ये सिक्स पॉइंट ज़ीरो जो वर्जन है यहाँ तक तो ये इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन सिक्स पॉइंट फाइव में आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये सपोर्टेड नहीं है VMware की तरफ से। सिक्स पॉइंट फाइव में सिक्स पॉइंट फाइव में वो कह रहे हैं कि आप वेब क्लाइंट यूज़ करें। तो जितने एडमिनिस्ट्रेटर्स VMware के हैं वो ज़ाहिर है इतने यूज़ टू हैं वीस्फीयर क्लाइंट से, तो वो इसे यूज़ तो करते हैं लेकिन सपोर्टेड नहीं है। अगर कोई मसला आ गया तो VMware support नहीं करेगा। लेकिन फिर six point seven latest version में अब ये दोबारा सपोर्टेड हो गया है, उसके अपडेट वन में दोबारा से आ रहा है ये, राइट। सो ठीक है, ये वीस्फीयर क्लाइंट इंस्टॉल हो रहा है six point zero. Next, terms accept, next, देखते हैं क्या एतराज़ करता है। Next, install, installing Microsoft uh, Visual C plus plus two thousand eight redistributable packages. तो और ये आ गया installing the Microsoft dot net framework, और ये इसने एरर स्पेल आउट कर दिया कि भाई डॉट नेट फ्रेमवर्क डालो वरना मैं इंस्टॉल नहीं होऊंगा, शराफत से डालो। तो फिर ओके करते हैं और इसकी you know छुट्टी हो गई। चलते हैं विंडोज़ ट्वेंटी ट्वेल्व के सर्वर मैनेजर की तरफ, जो कि ये है इधर, और यहाँ हम डैशबोर्ड पे चलते हैं, ऐड रोल्स एंड फीचर्स पे चलते हैं और नेक्स्ट Role based feature based installation है, नेक्स्ट। सर्वर टू पर हम कर रहे हैं, नेक्स्ट। रोल्स में, रोल्स के एरिया में नहीं है ये, ये फीचर्स के एरिया में है। तो फीचर्स की जो विंडो है वो आ गई है। तो यहाँ ये है dot net framework three point five, इसको क्लिक करते हैं, लेकिन यहाँ केयरफुल हो जाए। नेक्स्ट, यहाँ जो है ना आपने specify an alternate source path, तो इसके पास सारी फाइल्स बाय डिफ़ॉल्ट नहीं है, तो इसको Windows twenty twelve R two का जो I S O file है ना uh, उसको एक्सेस करना है और वहाँ से ये फाइल लेगा। तो मेक श्योर कर लें कि पहले आगे जाने से पहले आपके जो मशीन है उसकी डी वी डी में विंडोज़ ट्वेंटी ट्वेल्व का I S O मौजूद है कि नहीं। तो अगर हम जाते हैं इधर तो जी मेरे पास twenty twelve I S O attached है डी वी डी से, I am good. तो इसको specify alternate source path करते हैं और यहाँ से इसके बाद क्लिक करें, राइट। फिर ये पूछेगा कि भाई आ, मुझे ये पाथ दे दो, इधर मुझे डी वी डी में ले जाओ और यहाँ सोर्सेज फोल्डर में ले जाओ और वहाँ एस एक्स एस फोल्डर में ले जाओ। तो अब आप देख लें कि आपकी जो डी वी डी ड्राइव का ड्राइव लेटर है वो डी है कि ई है। तो मेरे पास तो डी है ड्राइव लेटर, सो मैं जब डी कॉलन बैक स्लैश करता हूँ, sources back slash S X S कर देता हूँ, तो वो इधर से हमें इंस्टॉल करने देगा। तो प्रेस ओके करते हैं। अब हम इंस्टॉल करेंगे तो एरर नहीं आना चाहिए क्योंकि वो फाइल्स को विंडोज़ ट्वेंटी ट्वेल्व के I S O से पिक कर रहा है, मीडिया से पिक कर रहा है। तो ये हो गया इंस्टॉल, इंस्टॉलेशन सक्सीडेड। क्लोज करते हैं इसको और इस ये तो शायद अब आगे नहीं बढ़ेगा ऑब्वियसली। ये आ गया भाई डॉट नेट फ्रेमवर्क डालो वरना आगे नहीं बढ़ूंगा। और रिटर्न एरर कोड, ठीक है। दोबारा इसको इंस्टॉलेशन को स्टार्ट करते हैं और dot net framework three point five अब इंस्टॉल हो चुका है और यस किया। अब इसको एरर देना तो नहीं चाहिए, वापस इंस्टॉल हो जाना चाहिए। और यहाँ ओके करते हैं।
और नेक्स्ट, फिर वही है एक्सेप्ट लाइसेंस एग्रीमेंट, नेक्स्ट, और इंस्टॉल करते हैं। फिर वही डाल रहा है Visual C plus plus two thousand eight J sharp डाल रहा है। और अब इसको हो जाना चाहिए, जैसे ही ऑन होगा तो फिर इससे भी कनेक्ट करके देख लेते हैं और फिर हम आगे चलेंगे नेक्स्ट वीडियो की तरफ, जहाँ नेक्स्ट टास्क सामने करनी है। काफ़ी सारी वीडियोस मैं प्लान कर रहा हूँ इंस्टॉल करने की। I hope कि मैं कर सकूँ ऐसा। अगर आप इनकरेज करते हैं, काफ़ी कमेंट्स देते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो किधर है, प्लीज़ नेक्स्ट वीडियो अपलोड कर दें, तो मैं इंशाल्लाह करता जाऊँगा। थोड़ी इंकरेजमेंट चाहिए होती है, वरना बहुत सारे और काम है भाई, इतना वेला कोई नहीं बैठा होता, राइट। तो क्लिक फिनिश। आपके इंकरेजमेंट, आपके अगर आप फॉलो अप कर रहे हैं, आप लैब साथ कर रहे हैं, आप मेहनत कर रहे हैं, तो मैं आपके साथ मेहनत करूँगा, राइट। तो क्लिक फिनिश। अब ये भी इंस्टॉल हो गया है vSphere client. Minimise यहाँ से भी करें, मिनिमाइज यहाँ से भी करें, तो अब ये क्लाइंट इंस्टॉल हो गया VMware vSphere client. Double click करें इसे और यहाँ से भी कनेक्ट होकर देखते हैं। uh, ये जो क्लाइंट है इधर भी हम I P दे देते हैं या नेम दे देते हैं E six I zero one और वही यूज़र नेम पासवर्ड रूट और small A B C capital A B C shift one two three, और फिर लॉग इन होने की कोशिश करते हैं। वो पहले कहेगा भाई सर्टिफिकेट तो है नहीं इधर, तो सर्टिफिकेट परचेज करके लाओ। तो ओके, ये आगे सर्टिफिकेट, तो हम कह रहे हैं कि install certificate and do not ask again, इसको करके फिर इग्नोर कर देते हैं। Uh, vSphere client could not connect to six one and on connection the request failed because the remote server took too long to respond. अच्छा जी, तो फिर मैं वो जो दो जगहों से मैंने इंस्टॉल कनेक्ट किया हुआ है इनको मैं बंद करता हूँ और इधर से भी बंद करता हूँ। और E S X I zero one ही है ना, हाँ जी है तो यही। चलो दोबारा ट्राई करते हैं। और वो सिक्स आई ज़ीरो वन स्टार्ट भी है कि नहीं? हाँ जी स्टार्ट है। टुक टू लॉन्ग क्यों कह रहा है? अगर नेम रेजोल्यूशन समहाउ इससे हजम नहीं हो रही तो फिर I P से कनेक्ट करके देखता हूँ मैं।
कनेक्ट हो ही गया शराफत से। मैं शराफत से बहुत यूज़ कर रहा हूँ, पता नहीं क्या बात है। Okay, your evaluation license will expire in sixty days. ठीक है भाई, आगे चल। और ये इन्वेंट्री पे आ गए तो E six I zero one load हो गया है। और अगर राइट क्लिक करें इसे तो इसमें न्यू वर्चुअल मशीन बना सकते हैं, resource pool, enter maintenance mode, rescan rescan for data stores, बहुत कुछ कर सकते हैं आप इधर, राइट। तो ये है इंटरफेस आपका, ये ये आपका क्लाइंट। दो ब्राउजर से हमने वेब क्लाइंट चेक किया और फिर हमने वीस्फीयर सॉफ्टवेयर क्लाइंट भी चेक किया। तो ये है अब हमारी वीडियो सिक्स, और फिर नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के साथ नए टॉपिक्स के साथ आएंगे। तो अपने कमेंट्स देना ना भूलिए, और इंकरेजमेंट हमेशा अच्छी होती है ताकि मैं आगे से आगे वीडियोस बनाता रहूँ। और कोई भी सवाल है तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़।